अस्सलाम वालेकुम। Camtasia Studio में आपको काफ़ी सारे बिल्ट इन एसेट्स मिलते हैं। इन एसेट्स के लिए आप जस्ट लाइब्रेरी पे क्लिक करोगे तो आप यहाँ पे देखो तो आपको काफ़ी सारे यहाँ पे icons, intros, outros, lower third, motion, background और काफ़ी सारी चीज़ें आपको यहाँ पे मिलती हैं जो कि Camtasia के अंदर बिल्ट इन होती हैं। इनमें सबसे पहले आप पास कुछ आइकन्स हैं। डिफरेंट किस्म के आइकन्स अपने प्रोजेक्ट्स में ऐड करना चाहो तो आप यहाँ से ऐड कर सकते हो। आपको डिफरेंट किस्म के आइकन्स मिलते हैं, बिल्डिंग से रिलेटेड कुछ आइकन्स मिलेंगे आपको, बिजनेस से रिलेटेड आपको मिलेंगे। आप जस्ट क्लिक करके आप यहाँ से ड्रैग ड्रॉप कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ से इस पर क्लिक करता हूँ और इसको यहाँ पे मैं ड्रॉप करना चाह रहा हूँ, तो यहाँ पे आप ड्रॉप कर सकते हो। इसके अलावा आपको बहुत सारे आपको यहाँ पे देखें कैलकुलेटर आपको मिल जाते हैं। तो आपको काफ़ी सारे आइकन्स आपको मिलते हैं आपके प्रोजेक्ट्स के। इस तरह आपको एजुकेशन से रिलेटेड मिल जाते हैं, मीडिया है, पीपल्स आपको मिल जाते हैं यहाँ पे। तो आप इस तरह के आइकन्स आप यूज़ करना चाहो तो अपने प्रोजेक्ट में आप यूज़ कर सकते हो। अब जो भी आप आइकन या कोई भी चीज़ आप जब यूज़ करते हो तो यहाँ पे वापस एक प्रॉपर्टी बार यहाँ पे ओपन होती है। अगर इसको मैं हाइड करना चाहूँ तो क्लिक करूँगा, हाइड हो जाएगी। वापस लाना चाह रहा हूँ क्लिक करता हूँ, वापस आ जाएगी। इस प्रॉपर्टी में क्या होता है कि आप इसका स्केल बढ़ाना चाहो, कम ज़्यादा करना चाहो तो आप यहाँ से स्केल आप बढ़ा सकते हो। देखिए इसका स्केल बढ़ गया। कम करना चाहो तो आप यहाँ से कम कर सकते हो, बढ़ाना चाहो बढ़ा सकते हो। ओपेसिटी इसकी कम ज़्यादा करना चाहो तो आप यहाँ से इसकी ओपेसिटी कम ज़्यादा कर सकते हो। ठीक है, ओपेसिटी आप कम ज़्यादा कर सकते हो। इसकी रोटेशन कम ज़्यादा करना चाह रहे हो, रोटेशन चेंज करना चाह रहे हो तो आप यहाँ से इसकी रोटेशन चेंज कर सकते हो। एक्स, वाई और जी की रोटेशन में एक्स की रोटेशन फॉर एग्जांपल 45 करना चाह रहा हूँ, एंटर करूँगा तो ये 45 एंगल पे रोटेट हो जाएगा। तो आप इस तरह की रोटेशन इसकी चेंज कर सकते हो। जीरो करता हूँ, जीरो ही हो जाएगा। देखिए रोटेशन आप यहाँ से भी चेंज कर सकते हो। जो ही आप इसके मिड पॉइंट में लेके आओगे तो वापस यहाँ पे देखें, अगर गौर करें तो यहाँ पे वापस रोटेशन का एक आइकन बना हुआ आता है, तो आप यहाँ से इसको रोटेट कर सकते हो इजीली। बाकी साइज वगैरह अगर बढ़ाना है, चेंज करना है, कम ज़्यादा करना है तो आप यहाँ पे जो डॉट्स होते हैं यहाँ पे, इनके ऊपर आप तो साइज़ कम ज़्यादा कर सकते हो। अब इसमें भी आपस क्या है कि अगर आप फॉर एग्जांपल कंट्रोल प्रेस करोगे तो ये देखें चारों साइडों से कम ज़्यादा हो रहा है। शिफ्ट को प्रेस करोगे तो एक साइड से ही आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। देखें कीबोर्ड से शिफ्ट को प्रेस करके, और अगर शिफ्ट और कंट्रोल को छोड़ के आप करोगे तो आप इस तरह इसको बढ़ा सकते हैं। तो जो लोग कोरल ड्रा या फिर ग्राफिक डिज़ाइनिंग से रिलेटेड जिन लोगों को पता है तो वो शॉर्ट कीज़ उनको आती होंगी। बाकी यहाँ पे और भी काफ़ी सारे आपके पास, मैं इसको डिलीट करता हूँ, आइकन्स हैं। आइकन्स के अलावा और भी आपके पास बहुत कुछ इसमें पड़ा हुआ है। आप यहाँ पे आइकन्स के अलावा आपके पास इंट्रोज हैं। आप यहाँ पे इंट्रोज अप्लाई करना चाहो तो आप इंट्रोज अप्लाई कर सकते हो। जैसे कि डिफरेंट किस्म के यहाँ पे आपके पास इंट्रोज हैं, आप कोई भी अप्लाई करना चाहो आप कर सकते हो। जैसे कि ये वाला इंट्रोज है, इसको मैं यहाँ पे इसके ऊपर ऐड करता हूँ और इसको प्ले करके देखते हैं।
तो वापस इस तरह का एक इंट्रोज आ रहा है। अब यहाँ पे फॉर एग्जांपल टेक्स्ट चेंज करना है, कलर चेंज करना है, उसके लिए आप क्या करोगे, आप इसके ऊपर राइट क्लिक करके आप इसको अनग्रुप कर सकते हो। आप अनग्रुप भी कर सकते हो, ओपन ग्रुप पे क्लिक करोगे तो ग्रुप आपका ओपन हो जाएगा। इसके अलावा यहाँ पे प्लस का बटन यहाँ पे आपको नजर आ रहा होगा, इस पे आप क्लिक करोगे तो अब देखो ये अनग्रुप हो चुका है। आप अनग्रुप हुआ है तो वापस यहाँ पे एक, यहाँ पे देखिए एक सेपरेट टैब आ गया यहाँ पे। अब आप क्या करते हो, फॉर एग्जांपल यहाँ पे और भी शेप्स हैं, 11 शेप्स हैं डिफरेंट किस्म की, एक टेक्स्ट है और एक शेप है। खाली टेक्स्ट पे काम करना चाह रहे हो तो टेक्स्ट यहाँ से आप चेंज कर सकते हो। टेक्स्ट पे फॉर एग्जांपल मैं क्या करता हूँ, इसका टेक्स्ट चेंज कर लेता हूँ, तो उसके लिए इसके ऊपर आपने डबल क्लिक करना है, चेंज कर सकते हो आप। Virtual Academy चेंज हो गया टेक्स्ट। इसका स्टाइल चेंज करना है, इसको बोल्ड करना है, साइज कम ज़्यादा करना है तो आप यहाँ से साइज इसका ज़्यादा कर सकते हो। इसका टेक्स्ट को बोल्ड करना है तो आप यहाँ से बोल्ड कर सकते हो। यहाँ से आप इसका जो है तो फॉन्ट स्टाइल चेंज करना चाहो तो आप यहाँ से चेंज कर सकते हो। काफ़ी सारे आपके स्टाइल्स हैं। एरियल करता हूँ तो एरियल स्टाइल इसका आ जाएगा, एरियल ब्लैक करता हूँ तो ये वाला स्टाइल इसका आ जाएगा। कलर चेंज करना चाहो तो आप यहाँ से कलर भी चेंज कर सकते हो, कोई भी कलर आपने चूज करना है आप कलर चूज कर सकते हो। देखें तो मैं वाइट ही रहने देता हूँ। ये टेक्स्ट का स्टाइल कलर चेंज हो गया। शेप्स के कलर चेंज करना चाह रहे हो तो आप यहाँ पे शेप्स हैं 11 मीडियाज, इलेवन, इलेवन डिफरेंट किस्म की शेप्स इसमें पड़ी हुई है। तो आपने क्या करना है, आपने जस्ट शेप के ऊपर क्लिक करना है। तो देखें अब वापस क्या हुआ, ये डिफरेंट किस्म की यहाँ पे शेप्स आ गई। इसके ऊपर मैं अपने प्ले हेड को लेके जाऊंगा तो अब मेरे पास ये वाली शेप आ गई। ये कौन सी शेप है, ये जो बैकग्राउंड पे ये जो शेप है, इसका स्टाइल चेंज करना चाह रहा हूँ तो मैं इसको फॉर एग्जांपल यहाँ से ब्लैक कलर देता हूँ तो ये वाला ऐसा कलर आ जाएगा। ये जो शेप है इसका कलर आप चेंज करते हो तो आप इस पर क्लिक करो, ये वाला कलर है इसका, इसको चेंज करना चाहो तो आप यहाँ से इसको चेंज कर सकते हो। इसको मैं यहाँ से ये वाला कलर देता हूँ, देखें इसके बैक पे ये वाला कलर आ गया। अब जिस शेप को सिलेक्ट करोगे तो वो देखो यहाँ से सिलेक्ट हो जाती है। ये वाली शेप जो है ये वाली आ गई, यहाँ पे करोगे ये वाली शेप है जो ये बैक पे है। तो आप डिफरेंट यहाँ पे शेप्स हैं, इन सब का स्टाइल चेंज कर सकते हो। अब जब जैसे कि ये वाली शेप आ गई, फिर यहाँ पे रखते हो तो ये वाली शेप आ जाएगी। अब इसका कलर चेंज करना है, ये जो शेप है ये वाली, इसका कलर चेंज करना है तो इसका कलर मैं देता हूँ यहाँ से ये, तो देखें ये वाला कलर इसका आ गया। तो आप यहाँ से कलर्स वगैरह सब कुछ चेंज कर सकते हो। करने के बाद आप यहाँ से इसको क्लोज करके आप चेक करो, ओके, तो यहाँ पे चेंज हो चुके हैं। अब इसमें देखें अगर बैकग्राउंड म्यूजिक लगाना चाह रहे हो आप तो बैकग्राउंड म्यूजिक भी लगा सकते हो। उसके लिए आपने क्या करना है, यहाँ पे आपको देखो म्यूजिक भी मिलते हैं काफ़ी सारे, इंट्रोस के अलावा आपको यहाँ पे मिलेगा म्यूजिक, ये म्यूजिक ट्रैक आपको मिल रहे हैं। म्यूजिक ट्रैक में आप कोई भी ट्रैक यूज करो, इसको ड्रैग करके यहाँ पे ले आओ।
अच्छा, एक चीज़ आपको और बता देता हूँ मैं कि अगर आप गौर करो तो आपके पास यहाँ पे जो प्ले हेड है, प्ले हेड के साथ आपको यहाँ पे टाइम नज़र आ रहा होगा। इस टाइम के साथ आपको जो है यहाँ पे अगर आप जाओ, यहाँ पे देखो तो नेक्स्ट फ्रेम पे मैं क्लिक करता हूँ तो ये फ्रेम जब चेंज हो रही है तो आपको यहाँ पे नज़र आ रही है। ये सिक्स के साथ थ्री, थ्री क्या आप फॉर एग्जांपल एक फ्रेम बैक जाना चाह रहे हो तो क्लिक करोगे तो देखो फ्रेम नंबर टू, फ्रेम वन, जीरो। तो आप इजीली यहाँ से इन बटन से भी अपनी फ्रेम चेंज करके आप इजीली उस पर काम कर सकते हो। ये जो है ये आपके पास होता है नेक्स्ट मीडिया जो भी आपने अप्लाई किया हुआ है उसके लिए आपस आ जाता है। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे मैंने एक ये अप्लाई किया हुआ है, इसके आगे मैं एक और फॉर एग्जांपल मीडिया अप्लाई करता हूँ। मैं यहाँ पे फॉर एग्जांपल एक और यहाँ पे एक साउंड अप्लाई कर लेता हूँ। तो मैं जस्ट यहाँ पे नेक्स्ट मीडिया पे क्लिक करूँगा तो देखो ये नेक्स्ट मीडिया पे यहाँ पे आ गया। प्रीवियस पे जाना चाह रहा हूँ तो स्टार्ट में चला जाएगा, तो इसलिए यहाँ पे ये वाला बटन यूज होता है। तो फ्रेम टू फ्रेम भी मूव कर सकते हो और मीडिया टू मीडिया यहाँ से आप मूव कर सकते हो। अच्छा, ये जो म्यूजिक मैंने अप्लाई किया है इस म्यूजिक को मैं कम करना चाह रहा हूँ, तो एक तो मैंने आपको बताया था कि आप जस्ट यहाँ से आप यहाँ से स्प्लिट करके कंट्रोल एक्स करके या स्प्लिट करके आप यहाँ से इसको ख़त्म कर सकते हो। इसके अलावा दूसरा तरीका कार क्या है कि आप यहाँ से जो ही आप यहाँ पे लेके जाते हो अपना पॉइंटर, तो देखो ये आपस यहाँ पे एक एरो का निशान बना हुआ आएगा, आप इसको ट्रैक करोगे और यहाँ पे एक मैग्नेट टूल एक्टिव होके इसको देखिएगा, जो इसके करीब जाते हो तो एक मैग्नेट टूल एक्टिव होगा। ये देखें ये इसके साथ बिल्कुल अलाइन हो चुके हैं। तो आप यहाँ से इस तरह इसको ट्रिम कर सकते हो अपनी कोई भी audio या कोई भी चीज़ है। तो इसका वॉल्यूम थोड़ा सा कम करना चाह रहे हो तो आप यहाँ से कम कर सकते हो, ये देखिए यहाँ से कम कर सकते हो। और अब आप यहाँ से इसको प्ले करें तो अब ये आपस यहाँ पे एक इंट्रो बन गया। अब इसको भी ग्रुप करना चाहें तो इन दोनों को सिलेक्ट करके कंट्रोल जी करके ग्रुप कर लें। अब आपने फॉर एग्जांपल एक अपना जो है तो एक अपने इंट्रो आपने बना लिया। अब इसको आप सेपरेटली सेव करना चाह रहे हो, जैसे कि यहाँ पे आप देखो तो मेरे ऑटोकैड लाइब्रेरी फाइल्स मेरे पास पड़ी हुई हैं, ऑटोकैड से रिलेटेड हैं कुछ मेरे और जो है तो यहाँ पे देखें कुछ इंस्ट्रक्टर और इंट्रोडक्शन है। देखें जो कोर्स का या लेसन का इंट्रोडक्शन होता है वो आपको यहाँ पे नज़र आ रहा है ये, तो इन्होंने सेपरेट बना के रखे हुए हैं। तो इनको आप सेव करना चाहो सेपरेटली तो आप सेव कर सकते हो। अब ये जो इंट्रो है फॉर एग्जांपल इसको मैं एक सेपरेट एक लाइब्रेरी बनाना चाह रहा हूँ, तो उसके लिए मैं क्या करूँगा, जस्ट यहाँ पे जाऊँगा और यहाँ पे क्रिएट न्यू लाइब्रेरी पे क्लिक करूँगा। यहाँ पे एक लाइब्रेरी बना लेता हूँ फॉर एग्जांपल Camtasia Course के नाम से। ब्लैंक लाइब्रेरी रखता हूँ और क्रिएट करता हूँ, तो एक मेरे पास लाइब्रेरी यहाँ पे बन गई है। अब ये जो मैंने अपना इंट्रो बनाया है इसको मैं राइट क्लिक करूँगा और इसको मैं करूँगा लाइब्रेरी पे ऐड करना चाहूँ तो मैं ऐड टू लाइब्रेरी पे क्लिक करूँगा और ये ग्रुप वन के नाम से यहाँ पे यहाँ पे अपने लाइब्रेरी चूज़ करनी है, कौन सी लाइब्रेरी में बना करना चाह रहे हो, तो मैंने Camtasia Course के नाम से जो लाइब्रेरी बनाई इसमें मैं ऐड करना चाह रहा हूँ और नाम दे देता हूँ इसको इंट्रो।
और ओके करूँगा तो ये मेरे पास इंट्रो के नाम से यहाँ पे देखिए सेव हो चुका है। अब जस्ट मैं यहाँ से ड्रैग और ड्रॉप करूँगा तो मेरा ये इंट्रो यहाँ पे आ जाएगा। अब इसी तरह पास इंट्रो के अलावा बहुत सारे लोअर थर्ड्स भी हैं और भी बहुत सारी चीज़ें, तो उसके लिए आप यहाँ पे Camtasia में जाओगे 2021 लाइब्रेरी में, और यहाँ पे आप देखो सोशल मीडिया आइकन्स हैं, डिफरेंट किस्म के इंट्रोज हैं, लोअर थर्ड हैं, मोशन है, म्यूज़िक है। म्यूज़िक आपको बता दी कैसे होते हैं। तो लोअर थर्ड यहाँ पे आप क्लिक करके आप डिफरेंट किस्म के लोअर थर्ड है, आप कोई भी लोअर थर्ड बनाना चाहो तो आप इजीली उस पर काम कर सकते हो। जैसे कि यहाँ पे ये वाला लोअर थर्ड है, इसको मैं यहाँ पे रखता हूँ तो ये मेरे पास एक लोअर थर्ड आ गया। ये देखें आ गया यहाँ पे। अब इसमें क्या है, फॉर एग्जांपल आपने ये लोगो है, जो पिक्चर है, ये चेंज करना चाह रहे हो, चेंज कर सकते हो। उसके लिए आप यहाँ पे इसके प्लस बटन पे क्लिक करोगे। सबसे पहले आप बस यहाँ पे देखो ये पिक्चर आ गई, तो इसको आपने क्या करना है, जस्ट राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक करने के बाद आप क्या करोगे, अपडेट मीडिया पे क्लिक करोगे। जहाँ कहीं भी आपके पास कुछ पिक्चर्स पड़ी हुई हैं आप वो पिक्चर यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। जैसे कि मैं जाता हूँ फॉर एग्जांपल यहाँ से, जैसे कि मेरे पास यहाँ पे एक फॉर एग्जांपल एक देखता हूँ, ये मेरे पास एक पिक्चर पड़ी हुई है, इसको मैं ओपन करता हूँ। हाँ ये देखें तो ये इसके साथ इंपोर्ट हो गया, ओपन हो गया यहाँ पे। इसका साइज कम ज़्यादा करना चाहो तो आप यहाँ से इसका साइज बढ़ा सकते हो। अच्छा, एक स्पेसिफिक एरिया में आप फॉर एग्जांपल इसका साइज में सही नज़र नहीं आ रहा तो आप क्या करोगे, यहाँ से आप इसको जूमिंग इसकी बढ़ाओगे, हैंड टूल लोगे और इसको उठा के यहाँ पे लेके आओगे तो आपको ये देखें क्लियर नज़र आ रहा है। आप फिर आपने यहाँ पे पिक टूल लेना है और इसको आप अपनी मर्जी अपने अकॉर्डिंग आप इसको कम ज़्यादा कर सकते हो। अब ये मेरे पास आ गया। अब इसका स्टाइल कलर चेंज करना है तो आप यहाँ पे कर सकते हो। उसके लिए क्या करोगे, शेप्स हैं, शेप्स में जाओगे और इसको आपने फिट कर देना है दोबारा से। अब ये जो शेप है देखें डिफरेंट शेप्स हैं, पीछे भी इसकी शेप आ रही है। इसका शेप का कलर मैं वाइट ही कर देता हूँ, यहाँ से वाइट आ गया कंप्लीट। एक शेप ऊपर है इसके, वो ठीक है। एक ये वाली शेप है, इसका कलर मैं चेंज करता हूँ, इसका कलर मैं कर लेता हूँ, पिक टूल लेता हूँ। पिक टूल लेके ये जो कलर है, ये जो इसके बीच का ये वाला कलर है, ये फॉर एग्जांपल मैं चूज करता हूँ तो ये कलर इसका आ गया। इस लोअर थर्ड को भी आप जो है तो अपनी लाइब्रेरी में इंपोर्ट करना चाहो तो सेम प्रोसीजर है, उसी तरह आप इसको इंपोर्ट कर सकते हो। उसके लिए क्या है कि आप इस पर राइट क्लिक करोगे, ऐड टू लाइब्रेरी पे क्लिक करोगे और यहाँ पे नाम चेंज करके आप इसको लाइब्रेरी का नेम दोगे Camtasia Course और सेव कर सकते हो। आप इसको प्ले करके देखते हैं, ये देखें तो आपके पास एक लोअर थर्ड भी बन गया। तो आप इस तरह डिफरेंट किस्म के काम कर सकते हो। बहुत सा बहुत कुछ आपके पास यहाँ पे पड़ा हुआ है। आप लोअर थर्ड्स भी हैं आपके पास, मोशन बैकग्राउंड एक डिफरेंट किस्म के आप यूज़ कर सकते हो। ये देखें काफ़ी सारे बैकग्राउंड है। अगर आप चाहते हो कि आप इंपोर्ट ना करो, डायरेक्ट देखना चाह रहे हो कि कौन सा बैकग्राउंड कैसा है, तो आप जस्ट डबल क्लिक करके इसको प्ले भी कर सकते हो। देखें प्ले हो गया।
जैसा कि ये वाला है, आप इसको बैकग्राउंड को इंपोर्ट करना चाहो तो आप यहाँ पे इंपोर्ट कर सकते हो। इसके अलावा म्यूजिक्स हैं और यहाँ पे आउटरोज भी हैं। आप डिफरेंट किस्म के आउटरोज आप यहाँ पे अप्लाई करना चाहो। इंट्रोज क्या होता है कि आप स्टार्ट में और आउटरोज जो होते हैं आप एंड में लगा सकते हो। ये देखें आपका आउटरोज आ गया, तो आप ये यूज़ कर सकते हो। बैकग्राउंड पीछे लगाना है तो पीछे बैकग्राउंड लगाने के लिए क्या है कि फॉर एग्जांपल सही नज़र नहीं आ रहा, तो आप फॉर एग्जांपल इसके पीछे वाइट कलर का कोई बैकग्राउंड लगाना चाह रहे हो तो आप यहाँ पे एनोटेशंस में जाके आप यहाँ पे शेप्स में जाओगे और यहाँ पे इसके बैकग्राउंड पे एक शेप डाल दो। यहाँ पे एक आप यहाँ पे शेप लगा लो बैकग्राउंड पे, इसको आप यहाँ से देखें हाइड कर दो, इसको सिलेक्ट करके आप इसका साइज पहले बढ़ा लो और फिर इसको अनहाइड कर दो। अब आपका यहाँ पे ये आ गया, देख सकते हैं। तो ये था आज का लेसन जिसमें हमने देखा कि आप डिफरेंट किस्म की लाइब्रेरीज को यूज़ करके आप अपने इंट्रोज, लोअर थर्ड और आउटरोज वगैरह कैसे बना सकते हैं। नेक्स्ट लेसन में हम कुछ और चीज़ों के ऊपर काम करेंगे। तब तक अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। खुदा हाफिज़।